नमस्कार दर्शकों, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका हमारे चैनल VR ASTROLOGY में। दर्शकों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे वृश्चिक राशि वाले लोगों की कि आपके लिए जून का महीना कैसा रहेगा, क्या कहता है आपका राशिफल, इसके विस्तार से चर्चा करेंगे दर्शकों। तो आप ये वीडियो पूरा अवश्य देखिए, आपके लिए जानकारी लाभदायक सिद्ध होगी। इसके अलावा अगर आप अपनी कुंडली का विश्लेषण हमारे द्वारा करवाना चाहते हैं तो हमारे नंबरों पर संपर्क करके आप अपना कॉल अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हैं। अब आते हैं दर्शकों हम हमारे विषय पर। देखिए दर्शकों, सबसे पहले बात करते हैं कि जून के महीने में आपके लिए ग्रह स्थितियां किस प्रकार की रहेगी। तो देखिए, आपके राशि स्वामी मंगल बनते हैं, जो कि इस महीने में षष्ठ भाव में गोचर करेंगे मेष राशि में। तो इस महीने देखिए राशि स्वामी का षष्ठ भाव में जाना थोड़ा मेहनत आपसे ज़्यादा करवाएगा, संघर्ष करना पड़ेगा, तब जाकर अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। इसके बाद दर्शकों बात करें तो शुक्र आपकी राशि से सप्तम भाव में मजबूती प्रदान करेंगे, तो व्यापारियों के लिए सम-, समय काफ़ी शुभ रहने वाला है। इस समय में लक्ष्मी नारायण योग बना हुआ है आपके लिए। सप्तम भाव में बुध के साथ शुक्र रहेंगे, जो बहुत अच्छी स्थिति है। गुरु और सूर्य की युति भी आपके सप्तम भाव में रहेगी, जो आपके लिए मान सम्मान में वृद्धि करवाएगी। इसके बाद दर्शकों शनि आपकी राशि से चतुर्थ भाव में गोचर करेंगे। राहु की स्थिति देखी जाए तो आपकी राशि से पंचम भाव में रहेंगे और केतु राशि से एकादश भाव में रहेंगे। तो ये सभी ग्रह मिलकर आपको किस प्रकार से प्रभावित करेंगे, अब विस्तार से हम चर्चा करते हैं। सबसे पहले दर्शकों मैं आपको बताना चाहूँगा उन दिनों के बारे में जहां पर आपको थोड़ा सावधान रहना चाहिए, क्योंकि देखिए चंद्रमा जब भी हमारी राशि से अशुभ भावों में रहते हैं या पापी ग्रहों के प्रभाव में रहते हैं तो वो दिन हमारे लिए अशुभ रहते हैं। मानसिक तनाव ज़्यादा रहता है उन दिनों में और साथ ही साथ व्यर्थ के वाद विवाद भी हो सकते हैं। तो वो तारीखें दर्शकों आप नोट कर लीजिए। सबसे पहले देखिए जून की तीन और चार तारीख को आपको सतर्क रहना चाहिए। यहाँ पर चंद्रमा छठे भाव में रहेंगे राशि से, इस कारण आपकी हेल्थ बिगड़ सकती है, स्वास्थ्य की कोई भी दिक्कत सामने आ सकती है। तो अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखिए तीन और चार तारीख को। इसके बाद दर्शकों बारह और तेरह जून आपके लिए थोड़ा चिंतादायक रहेगा, क्योंकि शनि चंद्रमा का संबंध मानसिक तनाव बहुत ज़्यादा रहेगा इस दिन, व्यर्थ की भागदौड़ रहेगी, स्ट्रेस रहेगा, तो थोड़ा मन को शांत रखने का प्रयास करिए। इसके बाद दर्शकों सत्रह जून का दिन एक तरह से अशुभ रहेगा, क्योंकि चंद्रमा उस दिन राशि से ट्वेल्थ हाउस में रहेंगे, जो आपके लिए व्यर्थ के खर्चे करवा सकता है, दबाव रह सकता है आपके ऊपर, चिड़चिड़ापन महसूस करेंगे आप, फ्रस्ट्रेशन होगा। तो सत्रह जून को विशेष ख्याल रखिए। इसके बाद दर्शकों महीने के अंत में अट्ठाईस, उनतीस और तीस जून का भी दिन भी आपके लिए इतना अच्छा नहीं है, क्योंकि राहु चंद्रमा का संबंध रहेगा, छठे भाव में भी रहेंगे और इनका संबंध भी रहेगा। इस कारण आप कृपया करके इन दिनों में थोड़ा सावधान रहें। अब दर्शकों मैं आपको बताना चाहूँगा शुभ दिनों के बारे में, जहाँ पर आपको आर्थिक लाभ हो सकते हैं, बड़े धन लाभ हो सकते हैं। देखिए दर्शकों पाँच और छः जून का दिन काफ़ी अच्छा है। इसमें चंद्रमा उच्च के रहेंगे, गजकेसरी राजयोग का निर्माण होगा आपके लिए कोई बड़ा धन लाभ हो सकता है पाँच और छः जून को। इसके बाद दर्शकों 12 और 13 जून का दिन भी काफ़ी शुभ है। इस दिन आर्थिक दृष्टिकोण से काफ़ी शुभ है ये दिन। देखिए दर्शकों 12 और 13 जून को हमने अशुभ दिनों में भी बताया है, क्योंकि उस दिन मानसिक तनाव तो रहेगा, परंतु शुभ दिनों में भी इसे इस तरह से आप समझ सकते हैं कि इस दिन आपको आर्थिक लाभ होता हुआ दिख रहा है, हालांकि चिंता तो फिर भी रह सकती है। इसके बाद दर्शकों 20 और 21 जून का दिन काफ़ी शुभ है। इस दिन गजकेसरी योग बनेगा आपके लिए, केंद्र का संबंध गुरु चंद्रमा का बड़ा धन लाभ करवाएगा। इसके बाद दर्शकों 26 और 27 तारीख को भी आपको कोई बड़ा पेमेंट मिल सकता है, रुका हुआ पैसा आपको मिल सकता है, आर्थिक लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इन दिनों का उपयोग करिए, निश्चित तौर पर आर्थिक लाभ आपको होंगे। अब दर्शकों विस्तार से बात करते हैं कि जून के महीना आपके लिए किस प्रकार का रहेगा। सबसे पहले बात करते हैं विद्यार्थियों के लिए। देखिए दर्शकों, शिक्षा के हिसाब से देखा जाए तो इस महीने में पढ़ाई काफ़ी अच्छी होती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि आपकी राशि से पंचम भाव में जो राशि बनती है वो गुरुदेव बृहस्पति की बनती है। वहाँ पर गुरुदेव आपके लिए काफ़ी पॉजिटिव हो चुके हैं, क्योंकि अब वो आपकी राशि पर दृष्टि दे रहे हैं, इसलिए पढ़ाई काफ़ी अच्छी होगी आपकी। हालांकि राहु पंचम भाव में है तो आपका मन बीच बीच में भटकेगा, आपको अपने मन पर नियंत्रण रखना है। व्यर्थ के एंटरटेनमेंट के पीछे समय बर्बाद मत करिए, क्योंकि शुक्र भी मजबूत है, तो इस समय में शेयर सपाटा या फिर व्यर्थ के खर्चे आप कर सकते हैं, दिखावे के पीछे आपका समय बर्बाद हो सकता है। इन चीज़ों से दूर रहिए, अपने पढ़ाई पर केंद्रित रहिए। और जिन लोगों की कोई एग्ज़ाम आने वाली है उनके लिए समय काफ़ी शुभ है। आपके लिए देखिए सरकारी नौकरी में कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं तो ये महीने में आपके सफल होने की पूरी संभावना बनी हुई है, क्योंकि गुरु और सूर्य का आपकी राशि पर प्रभाव है, निश्चित तौर पर आपको सफलता मिल सकती है। अब दर्शकों बात करते हैं नौकरी पैसा लोगों की। देखिए नौकरी पैसा लोगों के लिए देखा जाए तो महीना मिला जुला रहेगा, क्योंकि राशि स्वामी आपकी राशि से षष्ठ भाव में रहेंगे। कार्य क्षेत्र पर थोड़ा दबाव महसूस करेंगे, मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। फालतू की कोई वाद विवादों से दूर रहिए। यहाँ पर हो सकता है आपके वाद विवाद हो जाएं साथियों के साथ में या बॉस के साथ में। अपनी वाणी पर थोड़ा नियंत्रण रखिए। हालांकि सूर्य गुरु की शुभता के कारण आपके प्रमोशन के भी योग बन रहे हैं जून में। आपके काफ़ी समय से कोई प्रमोशन अटका हुआ था तो इस महीने में वो आपको मिल सकता है। सरकारी नौकरी वालों के लिए समय काफ़ी शुभ है, आपको सम्मानित किया जा सकता है, कोई अवार्ड वगैरह भी आपको मिल सकता है, ऐसी स्थिति बन रही है। सरकारी नौकरी वालों को निश्चित तौर पर इस समय का लाभ उठाना चाहिए। अब दर्शकों बात करते हैं व्यापारियों की। देखिए दर्शकों, व्यापारियों के लिए देखा जाए इस महीने में तो आपके व्यापार भाव के मालिक मालव्य राजयोग बना रहे हैं, आपके लिए व्यापार बहुत अच्छा चलेगा। हालांकि राशि स्वामी षष्ठ में है तो मेहनत तो आपको भी करनी पड़ेगी, परंतु रिजल्ट आपको मेहनत के अनुसार मिलेंगे। आपको मालव्य योग के परिणाम स्वरूप बड़े प्रोजेक्ट मिल सकते हैं, विदेश से जुड़कर आप कोई काम कर सकते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते हैं तो बड़ी सफलता आपको मिलने वाली है। आपके लिए ये महीना यादगार रहेगा, व्यापार में बड़े लाभ होते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद दर्शकों देखते हैं आपके लिए आर्थिक स्थिति इस महीने में कैसी रहेगी। देखिए दर्शकों, आर्थिक स्थिति के हिसाब से देखा जाए तो महीना काफ़ी शुभ है, क्योंकि आय भाव के मालिक शुक्र मजबूत हैं और धन भाव के मालिक गुरु भी शुक्र के साथ मजबूती प्रदान कर रहे हैं। तो आर्थिक दृष्टिकोण से ये महीना काफ़ी मजबूत है, आपको अच्छे आर्थिक लाभ होंगे, इनकम के सोर्सेस भी बढ़ सकते हैं। साथ ही साथ आपके धार्मिक कार्यों के पीछे थोड़े खर्च भी होंगे, परंतु ये शुभ स्थिति है, आपको खर्च करने भी चाहिए। धार्मिक अनुष्ठान वगैरह आप करवा सकते हैं, घर परिवार में कोई यात्रा पर भी जा सकते हैं, ऐसी स्थिति बन रही है। इसके बाद दर्शकों बात करते हैं वैवाहिक जीवन और प्रेम संबंधों की। देखिए दर्शकों, वैवाहिक जीवन के हिसाब से देखा जाए तो महीना काफ़ी शुभ है। आपके देखिए सप्तम भाव में वृषभ राशि में शुक्र का आना आपके लिए स्थिति काफ़ी मजबूती प्रदान करेगा। विवाह में कोई भी प्रकार का विवाद था, आपके जीवन साथी के साथ मतभेद चल रहे थे तो वो दूर होंगे। आप दोनों के बीच प्रेम बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। साथ ही साथ जो लोग अविवाहित हैं उनके लिए विवाह का प्रस्ताव आ सकता है। जून के महीने में आपका विवाह तय हो सकता है, ऐसी पूरी संभावना है। अगर आप प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो भी ये समय काफ़ी शुभ है, आप प्रयास कर सकते हैं, घर वालों से बात कर सकते हैं, आपके पक्ष में रिजल्ट आते हुए दिखाई दे रहे हैं। प्रेम संबंध बहुत अच्छे रहेंगे, कोई चिंता की बात नहीं है। अब दर्शकों बात करते हैं आपके स्वास्थ्य की। देखिए दर्शकों, स्वास्थ्य के हिसाब से देखा जाए तो आपको हाई ब्लड प्रेशर की शिकायत रह सकती है। अगर आपको ऐसी दिक्कत है तो अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखिए। साथ ही साथ इसमें देखिए थोड़ी भागदौड़ ज़्यादा रहेगी, स्ट्रेस ज़्यादा रहेगा इस महीने में, तो थोड़ा अपने खान पान का विशेष ध्यान रखिएगा। समय पर खाना अवश्य है और एक देखिए देखा जाए तो हेल्दी डाइट लेना आपके लिए ज़रूरी है, अन्यथा आप अपनी भागदौड़ के चलते बीमार हो सकते हो और तो कोई बड़ी दिक्कत इस महीने में नहीं रहेगी। अब दर्शकों देखा जाए तो इस महीने को शुभ और लाभकारी बनाने के लिए आपको उपाय और क्या करना चाहिए, तो देखिए दर्शकों, आपको प्रत्येक सोमवार को शिव मंदिर जाना चाहिए। वहाँ पर आपको कच्चे दूध में थोड़े से काले तिल मिलाकर शिव जी का अभिषेक करना चाहिए, इससे आपका मानसिक तनाव कम होगा। साथ ही साथ हर रोज हनुमान चालीसा का पाठ करिए। भोलेनाथ और हनुमान जी की कृपा से आपके जीवन में सारी सफलताएं आपको मिलेगी और ये महीना लाभकारी सिद्ध होगा। तो दर्शकों, ये वीडियो पसंद आया हो तो कृपया वीडियो को लाइक करिए। हमारे चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।